दोस्तों Study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हैं। इतिहास की हम चर्चा कर रहे थे जिसमें प्राचीन इतिहास की बातचीत कर रहे थे और आज हमारा टॉपिक है दोस्तों मौर्य काल से संबंधित। जी हाँ दोस्तों, आज हम मौर्य काल के बारे में पढ़ने चल रहे हैं। इसके पहले की क्लास में दोस्तों हम लोगों ने अलग अलग चीज़ों के बारे में पढ़ा, जैसे हमने हर्यक वंश के बारे में पढ़ा, उसके बाद शिशुनाग वंश के बारे में पढ़ा, उसके बाद दोस्तों नंद वंश के बारे में पढ़ा, सिकंदर के आक्रमण को देख लिया और अब बात आ चुकी है मौर्य वंश के बारे में। तो यहाँ पर हम चर्चा करेंगे दोस्तों चन्द्रगुप्त मौर्य के बारे में और उनके पुत्र बिन्दुसार के बारे में। देखिए बिन्दुसार और बिंबिसार दो अलग अलग व्यक्ति हैं। बिंबिसार की चर्चा हम पहले कर चुके हैं। बिंबिसार को हर्यक वंश का संस्थापक कहा जाता है, जबकि बिन्दुसार कौन है? तो बिन्दुसार याद रखेगा मौर्य वंश का दूसरा शासक है, चन्द्रगुप्त मौर्य का पुत्र है बिन्दुसार। ठीक है, तो इनके बारे में भी दोस्तों हम लोग पढ़ा जाएगा। बहुत सारे सवाल आपके समक्ष दिए गए हैं और इस तरह के सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। एक बात और कहना चाहूंगा, आज हमारा अठारहवां क्लास है। इसके पहले सत्रह लेक्चर मैं आप सभी को दे चुका हूं, लगभग पांच सौ सवालों पर चर्चा हो चुकी है और आज पांच सौ ग्यारह से लेकर के पांच सौ चालीस तक के सवालों पर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो इस सीरीज को पूरा देखिए। जो बच्चे बीच बीच में ज्वाइन कर रहे हैं, मैं चाहूंगा कि आप शुरू से देखें। देखिए एक नंबर से देखेंगे ना तो आपको पूरा का पूरा टॉपिक कवर होगा और हमेशा हर टॉपिक में दोस्तों नए नए सवालों को मैं लेकर आया हूं, ताकि जो बच्चे पहले से तैयारी कर रहे हैं या पहले से जो लोग इस चैप्टर को पढ़ चुके हैं और जो लोग नए हैं, उन दोनों के लिए दोस्तों कुछ नई चीजें मिल जाए, इसीलिए यहां पर बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजों को लाया गया है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। देखिए बहुत सारे बच्चों के मन में होता है कि सर अगर हमें फाउंडेशन से पढ़ना हो, मतलब जीरो लेवल से पढ़ना हो और एकदम अच्छे लेवल तक की तैयारी करनी हो तो सर हमें कहां से कोर्स मिलेगा? तो Study91 दोस्तों हिंदी इंडिविजुअल का कोर्स बनाने के बाद अब हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी इनके भी दोस्तों कोर्स लॉन्च कर रहे हैं फाउंडेशन बैच के नाम से। तो इसके बारे में आप इंक्वायरी प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ हमारा हेल्पलाइन नंबर दिया गया है। अब तो दोस्तों किताबें भी आ चुकी हैं, मार्केट में भी किताबें मिल जाएंगी। बाकी हमारे प्लेटफॉर्म से, हमारे एप्लीकेशन से, वेबसाइट से, वहां से भी किताबें दोस्तों आप परचेज कर सकते हैं या फ्लिपकार्ट, अमेजन से भी परचेज कर सकते हैं। तो जबरदस्त किताब है, आप परचेज कीजिए। बहुत सारे वैरायटी आ चुके हैं किताब में, तो आप ले सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के सवालों को, और एक एक सवाल बड़े ध्यान से देखेगा क्योंकि परीक्षा के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सुनिए क्या लिखा है। लिख रहा है नंदवंश। देखिए जैसे ही नंदवंश की बात आती है आपके समक्ष में दो सवाल खड़ा करना चाहता हूं। अगर आप कल की क्लास देखेंगे तो आपको पता होगा कि नंदवंश का संस्थापक कौन था, तो मैंने आपको बताया था महापद्मनंद। कौन था दोस्तों? महापद्मनंद को नंदवंश का संस्थापक कहा जाता है। ठीक है, और नंदवंश का अंतिम राजा कौन हुआ? अंतिम राजा कौन हुआ दोस्तों? तो अंतिम राजा याद रखेगा ये नौवें नंबर का था, घनानंद नाम था। क्या नाम था दोस्तों? घनानंद नाम था। याद रखेगा नौवां शासक था नंदवंश का घनानंद, ये अंतिम राजा हुआ। इसी को हरा करके चन्द्रगुप्त मौर्य ने नंदवंश को समाप्त करके मौर्य वंश की स्थापना किया था। तो लिख रहा है नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? तो याद रखेगा यहां पर मौर्य वंश ने शासन किया। किसने शासन किया दोस्तों? मौर्य राजवंश ने शासन किया। और याद रखेगा यहां पर दो चीजें हैं, chankya की सहायता से, किसकी सहायता से? chankya की चाणक्य की सहायता से, सहायता से याद रखेगा ये मौर्य वंश की स्थापना हो सकी कि यहां पर चंद्रगुप्त मौर्य को राजा चुना गया, ठीक है, इसे आप ध्यान रखेंगे। आगे देखिए दोस्तों, अच्छा हुआ क्या था आपको कहानी पता होगा। पहले जो चाणक्य थे ना, चाणक्य देखिए कई सारे नाम मिलते हैं, चाणक्य को चाणक्य भी कहा जाता है, चाणक्य का नाम vishnugupt भी मिलता है और चाणक्य को हम kautilya नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों घनानंद ने इनकी बेइज्जती करके इनका शिखा पकड़ के दोस्तों अपने राज से बाहर निकलवा दिया था और उसी लिए चाणक्य ने प्रण लिया कि मैं ये शिखा तब तक नहीं कटाऊंगा जब तक तुम्हारे पूरे साम्राज्य को नष्ट नहीं कर देता। और उसके बाद चाणक्य ढूंढते फिरते रहे कि कौन राजा बनने के योग्य है, किसकी मदद से इस पूरे नंदवंश को समाप्त किया जा सकता है, और उनका निगाह पड़ता है चंद्रगुप्त मौर्य के ऊपर और चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से उन्होंने नंदवंश को क्या कर दिया, पूरी तरह से परास्त कर दिया, खत्म कर दिया, एक तरह से पूरी की पूरी वंशावली ही समाप्त हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप विस्तार से चर्चा करेंगे जो हमारा फाउंडेशन बैच होगा तो वहां से हर छोटी बड़ी बातों पर हम लोग चर्चा किया जाएगा। आज तो केवल इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग देख रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा मौर्य युग की पहचान किस प्रकार के मृदभांड से की जाती है। मृदभांड मतलब मिट्टी के बर्तन, यही मैंने आपको बताया था ना कि कहीं पर मृदभांड लिखा हो, कहीं पर मृदभांड लिखा हो तो इसका तात्पर्य क्या है दोस्तों, इसका तात्पर्य मिट्टी के बर्तन से। अच्छा चलिए मिट्टी के बर्तन वाली बात आ गई है तो मैं पहले आपको शुरुआत से याद दिला देता हूं कि कब कब हम लोगों ने मृदभांडों की चर्चा किया था। दोस्तों जब मैं आपको पढ़ा रहा था ना सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, तब भी दोस्तों मैंने आपको कहा था कि सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान क्या थी, यहां काले रंग से डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन थे, काले रंग से, रंग से डिजाइन किए हुए, डिजाइन किए हुए क्या थे दोस्तों, लाल मिट्टी के बर्तन थे, लाल मृदभांड थे यहां पर। ये इनकी दोस्तों पहचान थी। किसकी पहचान थी दोस्तों, ये सिंधु घाटी सभ्यता की पहचान थी। इसी तरह से जब आप उत्तर वैदिक काल में आए थे, उत्तर वैदिक काल में आए थे तो उत्तर वैदिक काल में दोस्तों मैंने आपको बताया था चित्रित धूसर मृदभांड के बारे में। किसके बारे में, चित्रित, चित्रित धूसर, धूसर मैंने आपको बताया था चित्रित धूसर मृदभांड आप याद रखेगा। जब जब इसकी बात आएगी तब उत्तर वैदिक काल आप टिक करिएगा। और यहां पर अगर हम मौर्य वंश की बात करें तो धीरे धीरे समय आगे बढ़ रहा, अब पॉलिश होने लगा। अब जो मिट्टी के बर्तन दोस्तों पॉलिश होने लगे तो याद रखेगा इसे उत्तरी काले पालिश मृदभांड के नाम से जानते हैं, उत्तरी काले काले पॉलिश मृदभांड। जी हाँ दोस्तों, पॉलिश मृदभांड यहाँ की पहचान थी। तो ये आप दोस्तों याद रखिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर छोटी बड़ी बातें अगर हम शुरू में जो पढ़े हैं उसके बारे में हम चर्चा नहीं करेंगे तो आपके दिमाग से चीजें स्किप हो जाएंगी, इसीलिए तो Study91 जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, लिख रहा है मौर्य वंश का संस्थापक कौन था। तो दोस्तों आपको बता चुका हूं पहले भी मैं कि मौर्य वंश का संस्थापक कौन है, तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य। कौन है दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य, याद रखेगा। अच्छा, चंद्रगुप्त के नाम से दोस्तों बहुत सारे शासक हुए। आगे जब आप गुप्त वंश पढ़ेंगे तो वहां चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में पढ़ेंगे, चंद्रगुप्त द्वितीय जिन्हें विक्रमादित्य कहा जाता था उनके बारे में पढ़ा जाएगा। लेकिन वो चर्चा होगी दोस्तों जब हम गुप्त वंश पढ़ेंगे तो। और गुप्त वंश की बात करेंगे जब हम आ जाएंगे सन 319 ईस्वी में, अभी तो हम ईसा पूर्व की चर्चा कर रहे हैं, यहां मौर्य वंश चल रहा है और इनके नाम में मौर्य शब्द लगा है, याद रखेगा चन्द्रगुप्त मौर्य इनका नाम है, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल आपके मन में आता है कि सर ये गद्दी पर कब बैठे, क्योंकि पीछे कई सवालों में हम लोगों ने चर्चा किया इसके बारे में। तो इन्होंने गद्दी संभाली थी दोस्तों 322 ईसा पूर्व, जी हां दोस्तों 322 ईसा पूर्व गद्दी संभाली थी और दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व दोस्तों इनका देहांत हो गया, तो इसे भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो दो सौ अट्ठानवे बीसी तक दोस्तों ये राजपाट करते रहे, ठीक है, इसे याद रखेंगे, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखते हैं कि आगे क्या लिख रहा है। लिख रहा है किस शासक ने, ध्यान से पढ़िएगा, किस शासक ने पाटलिपुत्र को, अच्छा पाटलिपुत्र की दोस्तों स्थापना किसने किया था, आपको पिछली क्लास में मैंने बताया था पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था, तो मैंने बताया था उदयन ने। किसने किया था दोस्तों? उदयन जो शासक था, उदयन ने दोस्तों पाटलिपुत्र की स्थापना किया था। और उदयन कौन था, याद रखेगा, ये अजात शत्रु का पुत्र था। कौन था दोस्तों? अजात शत्रु का पुत्र था उदयन, याद रखेगा, इसी ने पाटलिपुत्र की स्थापना किया था। लिख रहा है किस शासक ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम अपनी राजधानी घोषित किया, अपनी राजधानी बनाया, तो याद रखें दोस्तों यहां पर हम किसकी बात करते हैं, चन्द्रगुप्त मौर्य की बात करते हैं, ठीक है। चन्द्रगुप्त मौर्य याद रखेगा, चन्द्रगुप्त मौर्य ने इसे क्या किया, अपनी राजधानी बनाया। हालांकि कुछ समय के लिए उदयन ने भी अपनी राजधानी बनाया था, लेकिन वो अभी शहर को बसाने में लगा हुआ था, ठीक है। उसके बाद याद रखेगा हम उदयन के बाद पढ़ते हैं कि उदयन के बाद ये जो आपका हर्यक वंश था वो समाप्त हो जाता है, शिशुनाग वंश आ जाता है जिसकी स्थापना शिशुनाग ने किया और शिशुनाग ने अपनी राजधानी को शिफ्ट करके लिच्छवी लेकर चला गया, ठीक है, वैशाली लिच्छवी, ठीक है, तो उसे याद रखेंगे। अच्छा सवाल है। लिख रहा है कि चंद्रगुप्त किस धर्म का अनुयायी था दोस्तों, किस धर्म को मानता था, तो याद रखेगा ये जैन धर्म का मतावलंबी था। क्या था दोस्तों? यह जैन धर्म को मानता था। और याद रखेगा आगे आप पढ़ेंगे कि चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म में एक संलेखना विधि चलता है, संलेखना, संलेखना विधि, ठीक है, उसने इसी संलेखना विधि से अपने प्राणों का त्याग भी किया था, प्राण त्याग भी किया था इसी संलेखना विधि से, ठीक है। इस संलेखना विधि में होता क्या है, तो जरा इसे याद रखेगा, बिना अन्न जल ग्रहण किए, बिना अन्न जल ग्रहण किए, ग्रहण किए, ठीक है, क्या करते हैं दोस्तों, बिना अन्न जल ग्रहण किए भूख से दोस्तों अपनी जान खो देना होता है इस संलेखना विधि में, जो इस जैन धर्म से संबंधित है, इसे याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम क्या था दोस्तों, इनके गुरु कौन थे, इनके गुरु कौन थे जिनसे इन्होंने दीक्षा लिया था, तो याद रखेगा उनका नाम था भद्रबाहु। नाम सुना होगा, बहुत बड़े जैन आचार्य थे, जैन संत थे भद्रबाहु जी, वो इनके गुरु थे, उन्हीं से इनको दीक्षा मिला हुआ था, ये याद रखेगा, ठीक है। लिख रहा मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक, जी हां दोस्तों, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था, सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र, तो याद रखेगा सबसे प्रसिद्ध था उस समय में takshshila. अच्छा, बहुत सारे बच्चों के मन में आता है कि सर नालंदा बोल दे क्या, तो देखिए नालंदा की स्थापना ही नहीं हुआ था, नालंदा बहुत बाद में बनता है। takshshila भारत का सबसे, भारत ही नहीं विश्व का सबसे पुराना विश्वविद्यालय है takshshila. ये takshshila दोस्तों ये गांधार की राजधानी हुआ करती थी। आपको मैंने बताया था गांधार महाजनपद के बारे में, याद है आपको, जब हम महाजनपद काल पढ़ रहे थे, सोलहवां लेक्चर में महाजनपद काल आपको पढ़ाया गया है, तो याद रखेगा वो गांधार जो जनपद था दोस्तों, गांधार जनपद, ठीक है, महाजनपद था, ठीक है, ये उसकी क्या थी दोस्तों, राजधानी थी, याद रखिएगा। उसकी राजधानी क्या थी, takshshila राजधानी थी, जो कि आधुनिक पाकिस्तान में स्थित है। अभी ये भारत, अभी ये विश्व विरासत स्थल के रूप में भी दोस्तों संरक्षित किया गया है, तो इसे भी याद रखिएगा। takshshila के ही आचार्य थे आचार्य चाणक्य, ठीक है। आचार्य चाणक्य कहां से बिलोंग करते थे, ये takshshila से बिलोंग करते थे, तो इसे भी याद रखिएगा। ये मौर्य काल का शिक्षा का सबसे बड़ा स्थल हुआ करता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा अर्थशास्त्र जो किताब है ये किस विषय पर आधारित पुस्तक है। देखिए अर्थशास्त्र की रचना दोस्तों किसने किया, अर्थशास्त्र की रचना किसने किया, तो याद रखिएगा अर्थशास्त्र जो किताब है इसे लिखा है kautilya ने। किसने लिखा है, kautilya ने। और हम kautilya को क्या कहते हैं दोस्तों, kautilya को हम chankya के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा, तो इन्होंने ही किया है। अच्छा ये किस विषय पर आधारित है, तो याद रखिएगा नाम जरूर है अर्थशास्त्र, लेकिन दोस्तों ये राजनीतिक, राजनीति पर आधारित किताब है। किस भी है दोस्तों, यह किस पर बेस्ड है, तो याद रखिएगा राजनीति पर आधारित किताब है, इसे याद रखिएगा। अच्छा चाणक्य का एक और नाम है दोस्तों, याद रखिएगा vishnugupt भी इन्हें कहा जाता है। क्या कहा जाता है, vishnugupt नाम से भी जाना जाता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे, याद रखेंगे, जरूरी चीज है, ठीक है। प्लस इसमें दोस्तों अर्थशास्त्र में राजनीतिक के साथ साथ दोस्तों जो सामाजिक व्यवस्थाएं हैं, सामाजिक जो व्यवस्था है उसके बारे में भी वर्णन मिलता है, बट आप राजनीतिक कहिए तो ज्यादा बेहतर ऑप्शन है, नहीं मिलता तो आप सामाजिक भी कर सकते हैं, ठीक है। सामाजिक मतलब मौर्यकालीन जो समाज थी, जो समाज की स्थिति थी, उसके बारे में दोस्तों वर्णन यहां मिलता है। कहने का तात्पर्य है मुख्य रूप से दोस्तों ये किस पर बेस्ड है, तो याद रखेगा राजनीति पर जो है आधारित किताब है। लेकिन किस पुस्तक की तुलना मैकियावेली की प्रिंस से की जाती है दोस्तों, दोस्तों याद रखेगा प्रिंस एक पुस्तक है जिसको तैयार किया था मैकियावेली ने। कहा कि किस पुस्तक की तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है, तो याद रखेगा वो यही किताब है अर्थशास्त्र। जी हां दोस्तों, अर्थशास्त्र की तुलना मतलब इतनी इंपॉर्टेंट किताब है कि इसकी तुलना किससे किया जाता है, याद रखेगा इसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से किया जाता है। और इसकी रचना किसने किया है, तो ध्यान दीजिएगा kautilya ने किया है। चाहे kautilya कहिए, चाहे चाणक्य कहिए, चाहे आप जो है vishnugupt कहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लिख रहा मालवा, मालवा दोस्तों, अच्छा मालवा का नाम सुना होगा दोस्तों, मालवा, मालवा का पठार सुना होगा। मालवा की गंगा किसे कहते हैं बताइए जरा, तो मालवा की, मालवा की गंगा किसे कहते हैं, परीक्षा में आया तो बताइएगा क्षिप्रा नदी को। जी हां दोस्तों, क्षिप्रा नदी का नाम सुना होगा, जिस नदी के तट पर दोस्तों उज्जैन बसा हुआ है, महाकालेश्वर जी हैं, याद रखेगा उसे मालवा की गंगा के नाम से जानते हैं, ठीक है। खैर एक्स्ट्रा सवाल आपके लिए, लिख रहा मालवा हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, ये किस शासक ने पहली बार जीता? देखिए इसके पहले जो मगध साम्राज्य था, ठीक है, उसने अंग महाजनपद को जीत लिया था, काशी महाजनपद को जीत लिया था, हमेशा से वैशाली के साथ लड़ाई चल रही थी उसको जीत लिया था, जो वज्जी संघ के अंतर्गत आता था, लिच्छवी को जीत लिया था, तो ये सब उसके अंडर में आ चुके थे। लेकिन अभी दक्षिण भारत की तरफ या पश्चिम भारत की तरफ दोस्तों प्रसार नहीं हुआ था। पश्चिम में मालवा मिल जाएगा, गुजरात साइड में गुजरात हो जाएगा, महाराष्ट्र हो जाएगा, ये सब पश्चिम में पड़ेंगे। तो दोस्तों पश्चिमी प्रदेशों को जीतने का कार्य सबसे पहले किसने किया, तो याद रखिएगा चन्द्रगुप्त मौर्य ने किया। किसने किया दोस्तों? चन्द्रगुप्त चन्द्रगुप्त मौर्य ने मगध साम्राज्य का विस्तार कहां तक कर दिया? पश्चिम तक कर लिया। आप सोच सकते हैं कि मगध जो राजधानी पाटलिपुत्र पटना हुआ करता था, उसका विस्तार कहां तक है? बंबई तक है। महाराष्ट्र, गुजरात, मालवा को जीत करके दोस्तों मगध में मिला लिया गया। और इतना बड़ा क्षेत्र किसके पास था? ये चंद्रगुप्त मौर्य की हम बात कर रहे हैं, तो इसे भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा है चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त ने या चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की दीक्षा किससे ली थी? दोस्तों मैंने आपको पहले बता दिया कि इनके गुरु का नाम क्या था। इनके गुरु का नाम था भद्रबाहु। क्या नाम था दोस्तों? भद्रबाहु इनके गुरु थे। तो आपका जवाब यहां पर क्या हो जाएगा? याद रखेगा भद्रबाहु, यह आपका सही उत्तर हो जाएगा कि भद्रबाहु से इन्होंने अपनी क्या लिया था? दीक्षा लिया था। अच्छा, एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं। चलिए ये तो हो गया सवाल, चलिए मैं एक नया सवाल आपसे पूछ लेता हूं। एक किताब है दोस्तों, एक रचना है, ठीक है, एक रचना है, उस रचना का नाम है भद्रबाहु चरित, ठीक है, क्योंकि इनके गुरु का नाम भद्रबाहु है और उन्हीं के ऊपर दोस्तों एक किताब है भद्रबाहु चरित, चरित, ठीक है। दोस्तों परीक्षा में आता है कि इसकी रचना किसने किया, इसके रचनाकार का नाम क्या है, ठीक है, तो याद रखिएगा इसकी रचना किया है रत्नानंदी ने। किसने किया दोस्तों? रत्नानंदी ने दोस्तों इसकी रचना किया है, जिसमें बताया गया है किसके बारे में, किसकी दीक्षाओं के बारे में, तो भद्रबाहु के द्वारा दी गई दीक्षाओं के बारे में बताया गया है। इसे आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए दोस्तों, अगला सवाल देखिए, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, एक एक सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आगे लिख रहा है किस जैन ग्रंथ में, उस जैन ग्रंथ का नाम बताना आपको जिसमें चंद्रगुप्त ने जैन धर्म अपनाने का उल्लेख मिलता है, जिसमें यह कहा गया कि भाई चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म अपना लिया था। भाई ये किस ग्रंथ में कहा गया? तो याद रखिएगा उस ग्रंथ का नाम है parishisht parvan. क्या नाम है दोस्तों? परिशिष्ट, parishisht parvan. कहीं पर दोस्तों parishisht parvan मिलेगा और कहीं पर parishisht parvan मिलेगा, तो घबराएगा मत, एक ही जवाब है इसका, याद रखेगा। अच्छा, इसके रचनाकार कौन दोस्तों? तो आचार्य हेमचंद्र जी का नाम याद रखेगा। परीक्षा में पूछ लेता है, ऐसे रचना रचनाकार में पूछ लेता है कि बताइए parishisht parvan जो ग्रंथ है जैन साहित्य किसके द्वारा लिखा गया, तो क्या जवाब होना चाहिए आपका? आचार्य हेमचंद्र। आप ढूंढिएगा, इन्हीं के द्वारा दोस्तों parishisht parvan लिखा गया। ये बहुत अच्छे अच्छे सवाल दे रहा हूं मैं आपको। अगर आपने कहीं से भी कोचिंग किया है, कहीं से भी क्लास ली है हिस्ट्री विषय की, तो आप अपने किताब के पन्नों को पलट के टटोलिए, अपनी कॉपी के पन्नों को पलट के टटोलिए कि क्या इन सारे चीजों पर चर्चा हुआ आपके क्लास में कि नहीं, क्योंकि ये सब इतिहास के ऐसे सवाल हैं जो बार-बार आपसे पूछे जाते हैं। आप प्रश्न पत्रों को उठा के देखिए, ये बार-बार पूछे जाने वाले सवाल हैं। आप सोचिए ना, मैं एक-एक चैप्टर पर दोस्तों तीस-तीस सवाल लेकर आ रहा हूं। तीस सवाल में ही दोस्तों मुझे चंद्रगुप्त मौर्य और बिंबिसार दोनों की बातें कर देनी है। तो जो क्रीम सवाल है, सवाल तो बनने को बहुत सारे बन सकते हैं, यहां से पचासों सवाल बन सकते हैं केवल चंद्रगुप्त मौर्य के अगर उठा लिया जाए तो, केवल बिंबिसार की बात करें तो वहां से पचासों सवाल बन सकते हैं, लेकिन हमने केवल तीस सवाल उठाए हैं जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो परीक्षा में पूछा जा सकता है। इसलिए बार-बार आपसे कह रहा हूं कि आप चीजों को समझिए और इसे याद रखिए, ठीक है। आगे लिख रहा है चंद्रगुप्त ने सिकंदर के सेनापति सेल्युकस निकेटर को कब हराया था? जी हां दोस्तों, चंद्रगुप्त ने सिकंदर, आपको पता होगा दोस्तों सिकंदर जो है, सिकंदर की सेना ने ब्यास नदी को लांघने से मना कर दिया, ठीक है, ब्यास नदी को पार करने से मना कर दिया था दोस्तों, पार करने से दोस्तों मना कर दिया था, ठीक है।
मना कर दिया था, याद रखेगा। और उसके बाद इसकी सेना वापस चली गई थी। अच्छा, वापस जाने के बाद दोस्तों सिकंदर की बेबीलोन में मृत्यु भी हो जाती है, ठीक है, ये आप जानते होंगे, ठीक है। लेकिन ये आपसे पूछ रहा है कि इसका सेनापति जो था, मैंने बताया था जो सिकंदर था वो विश्व विजेता बनना चाहता था। उसके दो सेनापति थे, एक सेनापति का नाम सेल्यूकस निकेटर था, दूसरे सेनापति का नाम निर्याकस था। मैंने भी आपसे बताया था कि जो सेल्यूकस निकेटर था ये थल सेना का सेनापति था और निर्याकस जो था वो जल सेना का सेनापति था, ये भी आपको बताया। तो अब देखिए, क्योंकि सिकंदर वापस लौट चुका है, उसकी मृत्यु हो चुकी है, तो उसका उसका सपना पूरा करने के लिए उसका सेनापति राजा बनकर दोस्तों एक बार फिर से भारत की तरफ कूच करता है। कब कूच करता है दोस्तों? तो याद रखिएगा 305 ईसा पूर्व। कब कूच करता है? 305 ईसा पूर्व, यानी ईसा मसीह के जन्म के 305 साल पहले सेल्यूकस निकेटर लड़ाई करने के लिए आता है चंद्रगुप्त मौर्य से। अब तो नंदवंश समाप्ति हो चुका है, क्योंकि जब सिकंदर आया था तब भारत पर नंदवंश का शासन चल रहा था। नंदवंश का जो नौवां शासक घनानंद था वो राजपाट करता था। ये चंद्रगुप्त मौर्य वाली कहानी शुरू ही होने वाली थी कि सिकंदर यहां से लौट जाता है और जब तब उसके बाद मृत्यु हो जाती है, और जब उसका सेनापति आता है तब तो हमारे यहां मौर्य वंश चल रहा है। और अब इतना विराट रूप में दोस्तों मगध साम्राज्य है जो पाटलिपुत्र यानी उस साइड उड़ीसा से लेकर के इस साइड मालवा गुजरात तक का क्षेत्र एक ही राज्य का है, एक राज्य का मगध इतना बड़ा है, तो आप सोचो यहां का राजा कितना बड़ा होगा, कितना शक्तिशाली होगा, कितनी सेना इसके पास होगी। अच्छा, ऐसा नहीं कि सेल्यूकस निकेटर कम सेना लेकर आया था, तीन लाख सेना लेकर दोस्तों भारत की तरफ कूच किया था लड़ाई करने के लिए, तीन लाख की सेना, और उसको भी हरा दिया चंद्रगुप्त मौर्य ने। हरा ही नहीं दिया, इनको विवश किया, इनको विवश किया किसने? चाणक्य ने ले जाकर कुछ प्रस्ताव रखे इनके सामने। किसके सामने? इस सेल्यूकस निकेटर के सामने कि हार मान जाओ। बोला मान गए सरकार। बोले ऐसे नहीं, जितना प्रदेश यवनों का है, जिस पर यमन अधिकार है, वो सारे प्रदेश तुम चंद्रगुप्त मौर्य को दो। बोलो देते हो कि नहीं? बोला हाँ दे रहा हूं, चंद्रगुप्त मौर्य को दिया हमने, ठीक है। बोले अपनी पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करो। बोला अभी कर दिया मैंने। बोला लेकिन एक शर्त है, तुम्हारी पुत्री से जो पुत्र पैदा होगा वो राजा नहीं बनेगा। देखो कितना कितनी बड़ी कूटनीति चला चाणक्य जी ने, ठीक है। चाणक्य ने कहा कि विदेशी की लड़की से विवाह तो चंद्रगुप्त मौर्य का हो जाए, लेकिन अगर उससे कोई पुत्र पैदा होता है तो राजा नहीं बनेगा, उसे राजकुमार नहीं बनाया जाएगा। सेल्यूकस ने कहा यह भी मंजूर है, ये भी मंजूर है, समझो बात को। इतनी बुरी हार हुई इसकी, ठीक है। तो 305 ईसा पूर्व याद रखेगा। इस तरह के अच्छे अच्छे फैक्ट चाहिए ना तो आ जाइए, आ जाइए फाउंडेशन बैच में आइएगा, बहुत मजा आएगा, ठीक है। देखिए हम बहुत ज्यादा हो हल्ला नहीं करते, लेकिन हाँ आपका दिल जरूर खुश कर लेंगे, ये मेरा मानना है। और कुल मिला जुला के देखिए परीक्षा में आना चाहिए सवाल, ठीक है। हम बहुत हवाई फायरिंग कर ले उससे कोई मतलब नहीं है, अगर परीक्षा में क्वेश्चन नहीं आ पा रहे हैं, फंस नहीं पा रहे हैं, तो सब बेकार है। हमारा पढ़ाना बेकार है, आपका पढ़ना बेकार है, सब बेकार है, ठीक है। तो बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं करना है, वो चीजें पढ़नी पढ़ानी है जो परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। तो यहां 305 ईसा पूर्व दोस्तों आप याद रखेगा। चलिए आगे आइए, कुछ सवाल और देखते हैं। लिख रहा है सेल्यूकस निकेटर ने अपनी किस पुत्री की शादी चंद्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया? तो याद रखिएगा उसकी पुत्री का नाम था हेलेना। क्या नाम था दोस्तों? हेलेना। और हेलेना का विवाह किससे कर दिया?
चन्द्रगुप्त मौर्य के साथ कर दिया। एक और नाम मिलता दोस्तों, याद रखिए कहीं कहीं पर दोस्तों आपको मिल जाएगा कार्नेलिया। क्या मिल जाएगा दोस्तों? कार्नेलिया। मान लीजिए परीक्षा में ना हेलेना न दे और कार्नेलिया ऑप्शन दे दे। मैं बताऊं, आज भी बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, ईमानदारी से एक मैसेज करो मुझे, कमेंट करो, कितने बच्चों को पता था कि हेलेना का नाम कार्नेलिया भी है, ठीक है, कितने बच्चों को पता था? ईमानदारी से बताना, देखो बेईमानी मत करना, ठीक है, क्योंकि मैंने ढूंढकर चीजें आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, इसीलिए प्रस्तुत कर रहा हूं कि आपको याद हो जाए। लेकिन ये वाला पॉइंट में दोस्तों किसको आता है किसको नहीं आता ये जरूर बताएगा। कार्नेलिया किसे पता था, याद रखेगा, ठीक है। अच्छा, मैंने अभी आपसे एक चीज और कहा था कि सेल्यूकस निकेटर के सामने एक प्रस्ताव और रखा गया था कि जितने भी यवन राज्य हैं उन्हें जो है दोस्तों चन्द्रगुप्त मौर्य को दे दिया जाए। तो दोस्तों वो यवन राज्य में कौन कौन से राज्य इस विवाह के दौरान दोस्तों चन्द्रगुप्त मौर्य को दे दिया गया, तो उसमें नाम आता है, चार का नाम आता है। एक का नाम है काबुल, याद रखेगा, एक का नाम है काबुल, एक का नाम है कांधार, काबुल कांधार, अगले का नाम है दोस्तों हेरात, ठीक है। देखिए थोड़ा सा जो आसान है वो आपको क्या लग रहा है, काबुल और कांधार। काबुल दोस्तों ये अफगानिस्तान की जो राजधानी है वही वाला काबुल इस सेल्यूकस निकेटर ने उठा के किसे दे दिया, चन्द्रगुप्त मौर्य को दे दिया, ठीक है। उसी तरह से कांधार को भी दे दिया, उसी तरह से हेरात को भी दे दिया, उसी तरह से मकरान को भी दे दिया, मकरान, जी हाँ दोस्तों मकरान। ये चार राज्य जो यवन राज्य थे उसको इसने उठाकर किसे दे दिया, याद रखेगा, वो दे दिया चन्द्रगुप्त मौर्य को, ठीक है। तो इसको भी याद रखेगा। आगे देखिए अगला क्या पॉइंट दे रहा है, आगे दे रहा है कि सेल्यूकस निकेटर का वह राजदूत कौन था, ठीक है, जो चंद्रगुप्त के दरबार में रहा। तो याद रखेगा एक दरबारी इतिहासकार भी सेल्यूकस निकेटर ने दिया जिसका नाम है मेगस्थनीज। क्या नाम है दोस्तों? मेगस्थनीज नाम है। और मेगस्थनीज की रचना दोस्तों बड़ी फेमस है। मेगस्थनीज ने क्या रचना किया है, तो इंडिका नामक पुस्तक की रचना किया है। हालांकि इंडिका पुस्तक जो है, या अच्छा इसका इसका मूल प्रति जो दोस्तों किस भाषा में है, तो याद रखिएगा ग्रीक में लिखा गया। जी हाँ दोस्तों, मूल रूप से ग्रीक में लिखा गया है या लैटिन में लिखी गई किताब है, ठीक है। अब तो ये किताब खो चुकी है, हाँ कुछ लोगों ने इस किताब के कुछ भागों को संकलित किया है तो वही भाग मौजूद है, ठीक है, जिसमें अच्छा जाहिर सी बात है मेगस्थनीज आ गया अगर चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में हो रही गतिविधियों को दोस्तों उसने वर्णन किया और बताया कि मौर्य काल में कैसी कैसी व्यवस्थाएं चल रही थी। मौर्य काल में कुल सात प्रकार के लोग रहते थे समाज में, उनके बारे में दोस्तों डिस्क्राइब किया। चलिए आगे देखते हैं। लिख रहा मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सी है, तो आपको पहले भी बता चुका हूं दोस्तों, इसके द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम क्या है, इंडिका नामक पुस्तक इसने लिखा है, याद रखेगा, ठीक है, जिसको याद रखेगा। चलिए अच्छा मैं एक काम करता हूं ना, कुछ चीजें और बताता हूं कि भाई इसके राज्य में कौन कौन से वर्ग थे। तो एक वर्ग योद्धा का वर्ग था, याद रखेगा। दूसरा वर्ग दोस्तों याद रखेगा दार्शनिक वर्ग था, योद्धा और दार्शनिक, ठीक है। तीसरा वर्ग लिखिएगा कृषक था, कृषक अलग वर्ग हुआ करता था और पशुपालक अलग वर्ग हुआ करता था। देखिए किसान, किसानी करना यानी खेती करना, पशुपालन अलग हो गया, ठीक है। तो क्या क्या हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जो व्यापारी होते थे, व्यापारी और शिल्प को एक साथ रखा इन्होंने, ठीक है, व्यापारी और शिल्पकार को एक साथ रखा है। तो याद रखिएगा योद्धा हो गए, दार्शनिक हो गए, कृषक हो गए, पशुपालक हो गए, व्यापारी क्या ये हो गए। और एक वर्ग था दोस्तों शिकारी, जो खाली शिकार करने का काम करता था। क्या करता था दोस्तों? शिकार करने का काम करता था। जो सातवां था ये मंत्री या निरीक्षक हुआ करते थे, निरीक्षक या मंत्री, निरीक्षक तथा मंत्री, ठीक है। तो याद रखेगा सात प्रकार के लोग इस समाज में रहते थे जिनके बारे में मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में लिखा है, ठीक है। तो ये सवाल भी आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट। यहां दो चीजें तथा करके है, जैसे व्यापारी तथा शिल्पकार और निरीक्षक तथा मंत्री, इसको जरूर याद रखेगा, स्किप मत होने दीजिएगा। लेकिन छोटी छोटी बातें हैं, आपसे परीक्षा में ना सवाल खड़ा कर लेता है, तो आपको याद होना चाहिए, नहीं याद रहेगा तो दिक्कत होगा आपको, ठीक है। देखिए Study91 के प्लेटफॉर्म से अब किताबें भी आ चुकी हैं दोस्तों, तो बहुत सारी किताबें सैंपल के तौर पर किताब मैं आपको दिखा रहा हूं। देखिए इन किताबों को आप हमारे वेबसाइट से, एप्लीकेशन से ऑर्डर कर सकते हैं, बाकायदा आपको ट्रैकिंग आईडी दिया जाता है, वहां से आप अपनी किताबों को ट्रैक कर सकते हैं और घर बैठे आप किताबें मंगा सकते हैं। मार्केट में भी किताबें अवेलेबल है, इसके अलावा अमेजन, फ्लिपकार्ट हर जगह अवेलेबल है, वहां से दोस्तों कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा भी दी गई है, तो वहां से भी किताबें ले सकते हैं। बहुत जबरदस्त कंटेंट आप परचेज करेंगे ना, तब आपको पता चलेगा कि वाकई जो नितिन सर कह रहे हैं उस उन किताबों में दम है, ठीक है। आप एक बार लेके तो देखिए, आपको लगेगा, ठीक है। लिख रहा मेगस्थनीज ने मेगस्थनीज ने पाटलिपुत्र को किस नाम से पुकारा है? जी हां, मेगस्थनीज दोस्तों कौन है? तो याद रखेगा एक तरह से इतिहासकार है, इतिहासकार है जो इतिहास लिख रहा है दोस्तों, याद रखेगा। और इसकी पुस्तक का नाम क्या है दोस्तों? इंडिका नामक पुस्तक है, याद रखेगा। और दोस्तों इसने पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र की स्थापना किसने किया था? उदयन ने किया था। और मैंने बताया कि चन्द्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्र को ही अपना राजधानी चुना। कह रहा है उस राजधानी को किस नाम से इसने पुकारा है? तो याद रखेगा इसने पुकारा है पालीव्रोथा नाम से। किसके नाम से? पालीव्रोथा। थोड़ा सा एंटिक सवाल हो गया ना, मान लीजिए सवाल परीक्षा में आ जाए तो बहुत सारे लोगों के होश उड़ जाएंगे। क्यों? लोगों को पता नहीं होता है कि मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र को किस नाम से पुकारा है, तो क्या बताएंगे? पालीव्रोथा नाम से पुकारा, पालीव्रोथा, व्रोथा, व्रोथा नाम से पुकारा है। एक सेकंड, कहीं गायब हो गया क्या? ठीक है, पालीव्रोथा नाम से पुकारा है, ठीक है, कुछ तो गड़बड़ हो गया भाई, ठीक है, पालीव्रोथा नाम से पुकारा दोस्तों, इसको आप जरूर याद रखेगा। आगे लिख रहा है किसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त का विशिष्ट रूप में वर्णन किया गया है? भाई एक ग्रंथ है जिसमें चंद्रगुप्त के बारे में विशिष्ट रूप से वर्णन किया गया है, उस ग्रंथ का नाम बता दीजिए तो कौन सा ग्रंथ है पता है आपको? मुद्रा राक्षस ग्रंथ का नाम है। क्या नाम है दोस्तों? याद रखेगा, मुद्रा राक्षस ग्रंथ का नाम है, ठीक है। और मुद्रा राक्षस के रचयिताकार कौन दोस्तों? याद रखेगा विशाख दत्त। क्या नाम दोस्तों? विशाख दत्त नाम है, तो इसे भी आप याद रखेगा, ठीक है। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट वर्णन किया गया। दोस्तों एक एंटिक चीज मैं यहां बता दूं जो आप लोगों को शायद ना पता हो, ठीक है, जरा सुनिएगा ध्यान से मेरी बातों को। मेगस्थनीज ने दो यूनानी देवताओं के बारे में बात किया। कौन से देवता दोस्तों? यूनानी देवता के बारे में बात किया और कहा कि इन यूनानी देवताओं की पूजा भारतीय लोग किया करते थे, जिसमें एक देवता का नाम है हेराक्लीज। क्या नाम है दोस्तों?
एक देवता का नाम है हेराक्लीज, याद रहेगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का नाम है लेकिन याद रखेगा। एक देवता का नाम हेराक्लीज है और दूसरे देवता का नाम है डियोनीसियस। क्या नाम है दोस्तों? डियोनीसियस, डियोनीशियस, ठीक है। ये दो देवताओं के बारे में बात किया, ठीक है। एक बात और बता दूं, जो हेराक्लीज थे इनको श्री कृष्ण से संबंधित बताया गया, श्री कृष्ण के संबंधित बताया गया, और जो डियोनीसियस थे इन्हें शिव से संबंधित बताया गया, ठीक है। तो एक प्रकार से देखिए कि यूनानी देवता के रूप में जिसकी हम पूजा कर रहे थे वो हमारे श्री कृष्ण, हमारे शिव ही थे, कोई और नहीं थे। और शिव के बारे में तो हमने पहले भी चर्चा किया। शिव एक ऐसे देवता हैं दोस्तों जिनके बारे में प्रमाण मिलता है सिंधु घाटी सभ्यता से। कालीबंगा में दोस्तों शिव की पशुपति मूर्ति मिली थी, ठीक है, शिवलिंग मिला था, शिवलिंग का आकार मिला था। बाकी आद्य शिव की पूजा हुआ करती थी। पशुपति जैसे चीजों का भी दोस्तों उल्लेख मिला है, तो याद रखेगा ये सिंधु घाटी सभ्यता से लगातार चले। और यहां पर देखिए पहली बार कृष्ण जी का वर्णन भी मिलता है, तो इसे भी याद रखेगा, ठीक है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके पहले दोस्तों श्री कृष्ण के बारे में हमने कहां पढ़ा था, कुछ बताइए याद करके, सोच के भूल गए, बहुत तेज है आप लोग भूलने में। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जैन साहित्य में आ, हमें वर्णन मिलता है दोस्तों 24 तीर्थंकर का। उन 24 तीर्थंकर में जब हमने अरिष्ट नेमी का नाम लिया था तो मैंने बताया था अरिष्ट नेमी का संबंध दोस्तों श्री कृष्ण से भी है, उनका मुलाकात, ठीक है। तो वहां पर दोस्तों हमने श्री कृष्ण का नाम लिया था। बाकी जब हम उपनिषद पढ़ रहे थे तो उपनिषद में दोस्तों छांदोग्य उपनिषद की जब हम चर्चा कर रहे थे तब हमने श्री कृष्ण के बारे में बातचीत किया था, ठीक है। तो पीछे की क्लास अगर आपने देखा होगा तो ये चीजें आपको याद आ रही होंगी, नहीं तो फिर दिक्कत है। तो जो लोग नहीं देखे वो जाकर एक बार पीछे से क्लास देखे। देखिए आज अठारहवीं क्लास है, आप बीच बीच में क्लास देखेंगे तो नहीं मजा आएगा। आप फॉरवर्ड करके देखिए, आप स्पीड को बढ़ा के क्लास देखिए, लेकिन पूरी क्लास को देखिए, अधूरी क्लास को मत देखिए, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा, अच्छा ये समझ में आ गया ना। अगला लिख रहा है चंद्रगुप्त ने अपना अंतिम समय किस स्थान पर बिताया। तो मैंने बताया था दोस्तों चंद्रगुप्त जो है भद्रबाहु का शिष्य था। किसका शिष्य था दोस्तों? भद्रबाहु, भद्रबाहु का शिष्य था। और इन्होंने किस धर्म की दीक्षा दी थी? तो याद रखिएगा जैन धर्म की दीक्षा दी थी। प्लस हमने बताया संलेखना विधि से इन्होंने अपने प्राणों का त्याग किया था। और यह भी बताया कि दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में इन्होंने प्राणों का त्याग किया था। कहां पे त्याग किया था? तो इनका जो अंतिम स्थान था वो था श्रवण बेलगोला। क्या था दोस्तों? श्रवण बेल गोला दोस्तों स्थान है। और ये श्रवण बेलगोला कहां पर है? याद रखेगा दोस्तों ये कर्नाटक में है। कहां पर दोस्तों? ये कर्नाटक में स्थित है श्रवण बेलगोला। इसे आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, इसे आप ध्यान दीजिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। बहुत अच्छे से चीजों को समझते चलिए और देखते चलिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखिए। अगला लिख रहा है किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था। दोस्तों हमने तो पहले भी बात, बात बताया कि पश्चिम भारत में दोस्तों, अगर मैं यहां पश्चिम भारत की बात करूं तो पश्चिम भारत में अभी पीछे हमने दोस्तों चर्चा किया कि मालवा हो गया, गुजरात हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, दोस्तों ये सब चंद्रगुप्त के प्रभाव में थे। और आपसे भाई इसको विजिट किया था चंद्रगुप्त ने, पहली बार विजिट किया था, यह भी आपको बताया। तो ये किस अभिलेख से पता चलता है? तो याद रखेगा रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख।
रुद्रदामन का जो जूनागढ़ अभिलेख है, जूनागढ़ अभिलेख है, उससे पता चलता दोस्तों कि इसका प्रभाव क्या था, पश्चिमी भारत तक था, याद रखेगा। जूनागढ़ पड़ता कहां दोस्तों? जूनागढ़ आपकी गुजरात में है, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, तो इसे भी याद रखेगा इसी अभिलेख के माध्यम से। लिख रहा है किस ग्रंथ में चंद्रगुप्त के लिए वृषल, जी हां दोस्तों वृषल यानी निम्न कुल तथा कुलहीन शब्द का प्रयोग किया गया है। तो याद रखेगा जो अभी पीछे एक रचना आपने पढ़ा होगा मुद्रा राक्षस ना, ये मुद्रा राक्षस जो किसके द्वारा लिखा गया दोस्तों? विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है, विशाख विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है। उस किताब में दोस्तों याद रखेगा चंद्रगुप्त के लिए दोस्तों निम्न कुल का प्रयोग किया गया, वृषल जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया, कुलहीन कहा गया है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। लिख रहा है चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिण, अच्छा एक चीज और बता दूं, ये मुद्रा राक्षस जो विशाख दत्त ने लिखा है ना, ये संस्कृत भाषा में लिखा है। किस भाषा में लिखा है दोस्तों? संस्कृत भाषा में लिखा है। जिस प्रकार से पीछे बताया कि मेगस्थनीज ने जो इंडिका लिखा था वो ग्रीक या लैटिन में लिखा था, तो भी आप याद रखिए। इस तरह से छोटे छोटे सवाल भी पूछ लेता है। आगे देखिए लिख रहा है चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिणी विजय की जानकारी किन तमिल ग्रंथों में मिलती है दोस्तों? दक्षिण विजय यानी दोस्तों कहा जाता है कि चंद्रगुप्त ने दक्कन विजय किया हुआ था, कहीं पर दक्षिणी विजय लिखता है, कहीं पर दक्कन विजय लिखता है, दक्कन यानी दक्षिण विजय किया था। इसकी जानकारी दोस्तों किन तमिल ग्रंथों से मिलती है पूछ रहा आपसे, तो याद रखेगा उसका नाम है अहनानुरु। क्या नाम है दोस्तों? अहनानुरु। याद रखेगा दो ग्रंथ है यहां पर, एक का नाम है अहनानुरु और दूसरे का नाम है पुरुनानुरु, पूर, पुरना पुरनानुरु, ठीक है, अहनानुरु पुरनानुरु। याद रखिएगा दो त, दो तमिल ग्रंथ हैं जिनसे पता चलता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव खाली पश्चिम तक ही नहीं, नीचे दक्षिण भारत तक फैला हुआ था। ये आप जान जाओ, इतना बड़े साम्राज्य का एकमात्र स्वामी था, वो था कौन? चंद्रगुप्त मौर्य जी थे, याद रखिएगा, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जी थे, इसे आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा चंद्रगुप्त मौर्य के समय की सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण कार्य किसने कराया? ठीक है, ये बड़ा अच्छा सवाल दोस्तों। तो अगर मैं बात करूं दोस्तों सबसे पहले झील को बनाया कौन गया, तो याद रखिए यहां पर अब देखिए, अब आप ऑप्शन ढूंढिएगा। पहली बात आपके परीक्षा में दे सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में दोस्तों ये सुदर्शन झील का निर्माण किया गया। दूसरे बार में दोस्तों आप पढ़ेंगे ना तो अशोक के समय में, अशोक के समय में याद रखेगा एक व्यक्ति का नाम मिलेगा महामात्य है तुषास्य, ठीक है, महामात्य, महामात्य उनका नाम है तुषास्य, तुषास्य, ठीक है। उन्होंने दोस्तों क्या कराया, उन्होंने इसका जो है रिपेयरिंग वगैरह कराया, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर पे दोस्तों आपको मिलेगा कि पल्लव ने दोस्तों, पल्लव पल्लवों ने क्या किया था दोस्तों, उन्होंने भी जीर्णोद्धार कराया था। और चौथे नंबर पे दोस्तों आपको मिलेगा, देखिए कई लोगों ने, एक झील बड़े लंबे समय से रही तो अलग-अलग समय में अलग-अलग राजाओं के द्वारा उसका क्या कराया गया, जीर्णोद्धार कराया गया। अब यहां तो ऑप्शन दिया नहीं कि किसके बारे में बता रहा हूं, इसलिए मैं आपको तीन चार ऑप्शन दे दे रहा हूं कि परीक्षा में ढूंढ लेना क्या दिया है। चंद्रगुप्त मौर्य भी कराए थे, इनको भी याद रखेगा, वो तो बनवाए ही थे। अशोक जो इनका पोता था अशोक, अशोक के महामात्य थे तुषार से, उन्होंने भी कराया था। बाद में पल्लव शासकों के द्वारा भी दोस्तों कराया गया। और उसके बाद दोस्तों आप आगे पढ़ेंगे चक्रपालित के द्वारा कराया गया। किसके द्वारा?
चक्रपालित। और ये चक्रपालित ने जब कराया था ना, उस समय भारत में क्या चल रहा था, याद रखेगा गुप्त वंश का शासन चल रहा था। और गुप्त वंश में राजा कौन थे दोस्तों? स्कंद गुप्त थे। कौन थे दोस्तों? याद रखेगा स्कंद गुप्त के समय चक्रपालित ने भी इस सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया था। तो ये भी ऑप्शन याद रखेगा। ये चार, इसीलिए मैंने एक दो तीन चार नंबरिंग करके लिख दिया है कि याद रखेगा, सीक्वेंसिंग का याद रखेगा। लिख रहा वायु पुराण। जी हां दोस्तों, वायु पुराण में बिन्दुसार को, बिन्दुसार को क्या कहा गया? वायु पुराण में दोस्तों बिन्दुसार को क्या कहा गया है? तो याद रखेगा इसमें कहा गया भद्रसार। क्या कहा गया दोस्तों? भद्रसार। अब एक चीज और बता दूं, कई जगह पर कई वर्णन मिलता है, कहीं भद्रसार मिलता है और कहीं पर मिलता है दोस्तों यमद्रसार। क्या मिलता है? यमद्रसार, ठीक है, यमद्रसार, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों, यहां से मैं अलग कर दे रहा हूं, ठीक है, यमद्रसार। कहीं पर भद्रसार मिलता है, कहीं पर यमद्रसार मिलता है और कहीं पर वारिसार मिलता है। क्या मिलता है दोस्तों? वारिसार, ठीक है। याद रखेगा ये तीन तरह के नामों का उल्लेख किया गया कहां पर? वायु पुराण में किया गया है, तो इसे याद रखेगा। क्या क्या किया गया है? वारिसार किया गया है, यमद्रसार किया गया है, भद्रसार किया गया है, याद रखेगा। इसी तरह से पूछ सकता है भैया विष्णु पुराण में क्या कहा गया, ठीक है, विष्णु, विष्णु पुराण में दोस्तों इन्हें क्या कहा गया? तो विष्णु पुराण में दोस्तों इनका नाम बिन्दुसार मिलता है। क्या मिलता है? बिन्दुसार मिलता है, ये भी याद रखेगा। लिख रहा है बिन्दुसार के दरबार में कौन सा यूनानी राजदूत आया था? जी हां दोस्तों, उस यूनानी राजदूत का नाम बताइए। तो कई सारे राजदूत आए थे, जैसे मैं एग्जांपल दे दूं, जैसे परीक्षा में हो सकता है आपके सामने dimeksh का नाम दे दे, क्या दे दे? dimeksh का नाम दे दे, तो याद रखेगा dimeksh भी इसके यहां पर आया था। आपके यहां पर पूछ सकता है एथीनियस के बारे में, एथीनियस, एथीनियस भी आया था, ठीक है, एथीनियस भी आया था और, और डायनोसियस भी आया था, ठीक है, डायनोशियस, डायनोसियस, ठीक है, तो याद रखेगा शियस, ठीक है, ये भी आया था। तो कुल दोस्तों तीन लोगों का नाम मिलता है, एक इनका मिलता है, एक एथीनियस का मिलता है और एक डायनोसियस का मिलता है। ये सभी याद रखेगा बिन्दुसार के दरबार में आए थे। अच्छा, यूनानी में दोस्तों यही दोनों थे। ये जो तीसरा वाला है ना, याद रखेगा मिस्र से आया था। कहां से आया था? ये मिस्र से चलकर आया था। बाकी ये दोनों दोस्तों यूनानी थे, तो इसको याद रखेगा। भाई परीक्षा में पूछ सकता ना फिल्टर करके, मैं तो आपको बताया कि कौन कौन विदेशी आया था। अब विदेशी में आपसे पूछ रहा यूनानी कौन सा आया था, तब तो आपको दो नाम याद रखना पड़ेगा। एक याद रखना पड़ेगा dimeksh के बारे में और एक नाम रखना पड़ेगा एथीसियस के बारे में, एथीसियस के बारे में, ठीक है, ये दोनों आप ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़िए। लिख रहा है चन्द्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी कौन था? अब जाहिर सी बात है चन्द्रगुप्त मौर्य की जब मृत्यु हो जाती दो सौ अट्ठानवे बीसी में, याद रखेगा क्या हो गया, इनका मृत्यु हो गया। तो फिर उसके बाद दोस्तों उनका पुत्र, उनका पुत्र नाम क्या है दोस्तों उनके पुत्र का? उनका पुत्र का नाम है बिन्दुसार। क्या नाम है दोस्तों? बिन्दुसार। याद रखेगा ये गद्दी पर बैठते हैं, बिन्दुसार ही दोस्तों अगला उत्तराधिकारी बनते हैं। अच्छा पूछ सकता दोस्तों कब गद्दी पर बैठे, ये पूछ सकता है ना, तो याद रखेगा मृत्यु के बाद, यानी दो सौ बीसी में दोस्तों गद्दी पर बैठते हैं और कब तक गद्दी पर आते हैं तो दो सौ बहत्तर बीसी तक। कब तक दोस्तों? दो सौ बहत्तर बीसी तक ये गद्दी पर बने रहते हैं, याद रखेंगे, ठीक है। दो सौ बहत्तर बीसी तक ये गद्दी पर बने हैं, ठीक है। इसके बाद इनकी मृत्यु हो जाती है। तो इनकी मृत्यु के बाद अशोक का हम लोग कालक्रम पढ़ेंगे, ठीक है। लिख रहा है बिन्दुसार किस अन्य नाम से जाना जाता है। जिस तरह से दोस्तों पीछे में हमने पढ़ चुका है कि बिन्दुसार को दोस्तों वारिसार भी कहा जाता था, यमद्रसार भी कहा जाता था, ठीक है, भद्रसार भी कहा जाता था। क्या क्या आपको बताया पीछे हमने बताया कि वायु पुराण में दोस्तों इनका नाम क्या मिलता है, वायु पुराण में तीन तरह का नाम मिलता है। एक मिलता है वारिसार, एक मिलता है यमद्रसार, यमद्रसार, एक मिलता है भद्रसार, ठीक है। क्या मिलता है? भद्रसार। ये तीन तरह के नाम आपको बताया मैंने, ये तीन तरह के नाम। इसके अलावा दोस्तों मैंने विष्णु पुराण की चर्चा भी की आपसे कि विष्णु पुराण में क्या मिलता है, तो मैंने बताया विष्णु पुराण में तो बिन्दुसार नाम ही उल्लेख किया गया, बिन्दुसार का ही उल्लेख किया गया है। अब आपसे पूछ रहा है कि बिन्दुसार के अन्य किस नाम का उल्लेख किया गया, तो याद रखेगा इसे अमित्रघात भी कहते थे। क्या कहते थे दोस्तों? अमित्रघात। जी हां दोस्तों, अमित्रघात भी कहते थे, यह भी आप याद रखेंगे। अच्छा सवाल आपके लिए। लिख रहा बिन्दुसार किस धर्म का अनुयायी था। देखिए पिताजी किस धर्म को मानते थे। अगर मैं बिन्दुसार के पिता की बात करूं यानी चन्द्रगुप्त मौर्य की बात करूं, ठीक है, चन्द्रगुप्त मौर्य की बात करूं तो चन्द्रगुप्त मौर्य के गुरु थे भद्रबाहु जी और उन्होंने जैन धर्म की दीक्षा दी थी, ठीक है, जैन धर्म की दीक्षा दी थी। लेकिन अगर हम यहां बिन्दुसार की बात करें तो बिन्दुसार ने याद रखेगा मक्खली पुत्र गोसाल जो थे दोस्तों, मक्खली गोसाल जिन्होंने aajivak sampraday बनाया था, aajivak sampraday की स्थापना किया था, ठीक है, ये उसी धर्म को मानते थे। किसने स्थापना किया था? तो याद रखेगा मक्खली गोसाल, मक्खली मक्खली गोसाल का नाम आता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। ये संस्थापक थे, ठीक है, और उनके द्वारा जो चलाया गया था aajivak sampraday, ये उस aajivak sampraday को मानता था, ठीक है, तो इसको भी याद रखेगा। आपके लिए एक से बढ़कर एक अच्छे अच्छे सवाल हैं, इनको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला लिख रहा है बिन्दुसार, बिन्दुसार के दरबार में मिस्र के शासन ने, शासन ने नहीं दोस्तों, मिस्र के शासक ने, शासक ने कौन भारत भेजा था दोस्तों? भी पीछे ही दोस्तों मैंने आपको बताया डायनोशियस के बारे में। किसके बारे में? डायनो डायनोसियस के बारे में, ठीक है, डायनोशियस के बारे में याद रखेगा, मिस्र से आया था। बाकी यूनानी में दोस्तों, यूनानी यूनानी में हमने दोस्तों दो के बारे में बताया था, एक बताया था को किसके बारे में यूनानी में। अच्छा, यहां पर दोस्तों जो एथीनियस था इसके बारे में याद रखेगा, एथी एथीनी एथीनी एथीनियस, ठीक है, एथीनियस और dimeksh, dimeksh, ठीक है, dimeksh, ये यूनानी में याद रखेगा। अभी आपसे मिस्र वाला पूछ रहा है तो उसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। आ जाओ, लिख रहा है जैन ग्रंथों में बिन्दुसार को क्या कहा गया। दोस्तों जो जैन ग्रंथ थे उसमें बिन्दुसार को क्या कहा गया। दोस्तों मैंने आपको पुराणों में बताया, विष्णु पुराण में, वायु पुराण में बताया, उसी तरह से पूछ रहा है कि जैन धर्म में या जैन साहित्य में बिन्दुसार को क्या कहा गया, तो याद रखेगा वहां पर इसे sinhsen कहा गया। क्या कहा गया दोस्तों? वहां पर उसे sinhsen कहा गया, अगर हम जैन साहित्य की बात करेंगे तो, ठीक है। अच्छा एक चीज और याद रखेगा, बिन्दुसार की दो पत्नियां थी, याद रखेगा बिन्दुसार की दो पत्नी थी, दो पत्नी थी, ठीक है, ऐसे नहीं मजा आएगा, ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, बिन्दुसार की दो पत्नी थी, उन दो पत्नियों का नाम क्या आपको पता है क्या? याद रखेगा, एक चा, एक का नाम था चारू, छोटा छोटा याद रखेगा, संगमित्रा और चारू, दो याद रखेगा। कौन कौन? सॉरी संगमित्रा नहीं, संगमित्रा चारुमित्रा मिला दीजिए, चारुमित्रा और सुभद्रांगी, सुभद्रांगी, ठीक है, सुभद्रांगी, ये दो इनकी पत्नियां थी और इनके कुल कुल मिला के तीन पुत्र थे। एक अशोक जो है ना, अशोक बीच के पुत्र का नाम था, ठीक है, अशोक से बड़ा, अशोक का बड़ा भाई पूछता है सुसीम, याद रखिएगा, जी हाँ सुसीम, ठीक है। लिख रहा takshshila विद्रोहों को दबाने के लिए बिन्दुसार ने किसे भेजा था? तो बिन्दुसार ने अपने दो पुत्रों को भेजा था, ठीक है। कौन कौन सा पुत्र? पहले याद रखेगा, फर्स्ट टाइम उसने सुसीम को भेजा, सुसीम याद रखेगा अशोक से बड़ा था, बाद में उसने अशोक को भेजा, ठीक है, अशोक को भेजा। तो ये दो पुत्र तो यहीं पर हो गए। एक तीसरा पुत्र था दोस्तों, याद रखेगा, विगताशोक, क्या नाम था? विगताशोक नाम है, यह तीसरा पुत्र है। यह अशोक ने अपने पुत्रों को भेजा था, याद रखेगा। ये सब क्या है? ये पुत्र है, इसको भी याद रखेगा। इन्हें takshshila में जो विद्रोह चल रहा था उसको दबाने के लिए बिन्दुसार ने इन्हें भेजा था। पहले सुसीम को भेजा था, बाद में अशोक को भेजा था, और ये तीसरे पुत्र के रूप में खाली इसे याद रखेगा विगताशोक, ठीक है। तो इन सारी चीजों को ध्यान रखेंगे और यहीं पर आज का सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा, ठीक है। देखिए मिलजुल कर पढ़ते रहिए, सीक्वेंस से पढ़ते रहिए, आपसे यही निवेदन है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं यूट्यूब पर क्या है ना कि मजा ढूंढते हैं कि कहां से मजा आएगा। देखो मजे की बात मत करो, पूरे यूट्यूब पे जाकर कोई भी ऐसा चैनल छान मारना जहां पर सीक्वेंस से चीजें आपको मिल जाए। सीक्वेंस मतलब एकदम सीरियल से चीजें मिल जाए, आपको ऐसे चैनल जल्दी नहीं मिलेंगे, ठीक है। लोग आते हैं, जो मन में आता पढ़ाते हैं, चले जाते हैं। मैंने आपसे प्रॉमिस किया है कि ये सीरीज बहुत लंबी चलने वाली है। अभी तो पांच सौ सवाल हुए, जब तक आप सोचेंगे तब तक हजार सवाल पूरे हो जाएंगे। तो जुड़े रहिए इस सीरीज के साथ, क्योंकि सामने परीक्षा अभी दूरी पर है। तो दोस्तों आप एक लाइन से, एक सीक्वेंस से पढ़ेंगे तो हर एक टॉपिक पर आपकी नजर पड़ेगी। और यहां पर अच्छे अच्छे सवालों को भी ला रहा हूं, आप खुद देखकर बताओ कि हां सर ये सवाल अच्छे नहीं है, या ये सवाल इंपॉर्टेंट नहीं है, या जो बच्चे पहले से पढ़ चुके हैं, जो बच्चे कहीं सेलेक्ट हो चुके हैं, वो जरा अपना कमेंट करें कि नहीं जो सर पढ़ा रहे हैं ये सवाल का स्टैंडर्ड कैसा है। एक बार आप तो बताओ कि सवाल का स्टैंडर्ड कैसा है, अच्छा स्टैंडर्ड पढ़ा रहा हूं, खराब पढ़ा रहा हूं, आप बताओगे तो लोगों को उससे जो है जानकारी मिलेगी। भाई जैसा वैसा बताओ, मैं नहीं कह रहा हूं मेरी तारीफ करो, आपका दिल क्या कहता है, जो सही हो उसको सपोर्ट करो। आप मेरे पीछे मत रहो कि नितिन सर क्या कर रहे हैं, आप ये देखो ना कि आपके लिए सही है कि नहीं, आप लोगों को मार्गदर्शन करो, ठीक है। तो इसका आप ध्यान रखो दोस्तों। बहुत सारे विषय आपको यूट्यूब पर पूरी तरह से निःशुल्क पढ़ा दिए गए, हमारे प्लेटफॉर्म पर इसके प्लेलिस्ट अवेलेबल है, ठीक है। उन्हीं का हैंड रिटन नोट्स है जिसे आप हमारे वेबसाइट और एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं। तो किताबें भी आ चुकी हैं, तो किताब भी आप परचेज कर सकते हैं। बहुत अच्छे कंटेंट है दोस्तों, किताब में आप एक बार लेके देखिए, आपका दिल खुश हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन यही समाप्त होता है। एक निवेदन आपसे करना चाहूंगा छोटा सा कि प्लीज अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए, क्योंकि तभी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और आप जान पाएंगे कि नितिन सर की क्लास कब कौन सी दी जाती है, ठीक है। प्लेलिस्ट मौजूद है, उस प्लेलिस्ट में आकर पूरी क्लास आप देख सकते हैं। आज अठारहवीं क्लास है, धीरे धीरे दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे और कब एक सौ अस्सी हो जाएगा ना पता नहीं चलेगा। बस आप जुड़े रहो साथ में और देखते रहो क्या गजब की चीजें चल रही है, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.